अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती हैं तो इन्हें लाइक करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें सब्सक्राइब करें अपने लिए तंदूरी चाय बनाने जा रही थी तो आप से भी रेसिपी शेयर कर लूँ यह एक मिटी का बरतन है आम जो मिटी के बरतनों की दुकाने होती है वहां से मिल जाते है इसको मैंने लिया इसको मैंने अच्छी से दोया और खुश कर लिया एक स चाय बना रहे हैं तो दोकब दूद डालेंगे हमा जो थूद है वह घर का है इसमें आधा कप पानी भी डालेंगी अगर आपका बजार का दूद हो तो आप डाई कंप दूद ही लें वह तो वैसे इतना पतला होता है और इसके साथ अब इसमें डालेंगे चार-पांच चुटकी नमक टालेंगे इसके अलावा ये तीन सबज यलाइचेन को गूटके ये डाल देंगे और इसको पकने के लिए रखेंगे जितनी देर हमारी चाय का दूद उबल रहा है उतनी देर हम इसको दूसरे चुले पर गरम होने के लिए छोड़ देंगे ये इस बर्तन को बहुत अच्छी तरह गरम होना चाहिए तो इसको दूसरे चुले पर अच्छी तरह गरम हो जाए और इदर दूद के अंदर जब इसक के डाल देंगे पांच मिनेट हमने चाय को अच्छी तरा पकाया है ताके पानी का कच्छा पन नावे तो अब हम इसको छान लेंगे किजिल के मिंटी के बर्तन को अच्छी से गुमागु मा कर लिया अब इसको कट उसको एक बर्तर में रहेंगे थोड查 ऑप बड़े बर्ताम में रहेंगे ताक ine BR Анд liked अब इस गरम गरम मरतर में यह गरम गरम चाइडा आते हैं बर्तम का पस इतना ही काम था अब इसको लग कर देंगे और चाय को हम डालेंगे कप में गरम गरम दूंगा उड़ाती तंदूरी चाय बनकर त्यार है इसमें मिट्टी की खुश्बू के सासर दार चीनी और इलाईची की भी बड़े मज़ेगी खुश्बू आ रही है अगर आपको माई रैस्पी अची लगे तो अपनी फैमिली और फ्रेंट्स में शियर करें कमिट में में बताएं के आपको माई रैस्पी कैसी लगती है अब इसको अपने घरके किचन में बनाएं और अपनी फैमिली के साथ सर्दियों के मौसमें मज़े ले लेकर इंजॉय करें